और ये यात्रा से लोग को भर्मित न करें अपराद भरस्टाचार बिहार के लिए सबसे बड़ा भिसाप है जनता समझ चुकी है कि सिर्फ परिवार के लोग ही परिवार की पाटी है बिहार की सत्ता से बाहर होने के बात से तेजस्वी आदो जन विश्वास यात्रा पास से निकल चुके हैं लेकिन आपको बताते चले कि बीजेपी के नेता और डिप्टी सियम समराट चोधरी और बीजेश सिनहा ने खूब जोरदार हमला बोला आपको बताते हैं कि धानुक म समाज के बेटा को न्याय दिलाना था तब कहा इनकी आवाज थी साथी उनकी उन्होंने यह भी कहा कि जिस तरीके से इनको काम करना चाहिए था वो काम नहीं किया है सुनुआते हैं पहले आपको बिजेश सिनह क्या कुछ कर रहे हैं और विहार के लोगों के बीच दास्तत पैदा करने वाले अपराद और भरस्टाचार को चरम पर पहुचाने वाली पार्टी है और राजत के जो अभी उत्रा धिकारी बने हैं जो जुबराज बने हैं मौका मिला था सुधर ने का लेकिन उन्हाने सुधरा नहीं उस बेटा का गरिबों के बेटा का आज सबसे ज़्यादा किसले उसको अफमानित किया तरस्त किया यह बता दे और यह यात्रा से लोग को भर्मित न करें अपराद वरस्टाचार बिहार के लिए सबसे बड़ाभ हिसाब हैं और जब तक अपराद्योर वरस्टाचारी को मैं समाज में भेद नहीं करता लेकिन अपना धोर भरस्टाचा और मुक्त बिहार अज बिहार के लिए आबस्ता कैब बिहार गाली नहीं बनेगा बिहारी गर्व का और सम्मान का बिशय बनेगा आपने सुना किस तरीके से बीजे सिना देजस्वी आदो पर खूब बोल रहे हैं साथ ही कारे की जीन को जब मौका मिला था तीन होने काम नहीं किया है वहीं समराज चोधरी को सुना आते हैं क्या कुछ का रहे हैं आपने सुना किस तरीके से समराज चोधरी ने तेजस्वी आदो के यातरा को ले करके जन्विश्वास यात्राओं को जोड़दार हमला बोलते हैं साथ आपका है कि ये बेटे बेटा और मा की परिवार पाती रहकर बन कर रह गए साथी उन्होंने का कि इससे कुछ हासिल होने वाला नहीं है देखना यह होगा कि जिस तरीके से तेजस्वी आदो सत्ता से बाहर होते ही जन्विश्वास यात्राओं पर उतर चुके हैं तो कितने यानि जन्ता का उनको आशिरबाद मुलता है या जिस तरीके से लगतार वीजेपी के तोरह से कहा जा रहा है कि इससे कुछ होने हासिल होने वाला नहीं इस तरीके की यह कई बार याता करते रहते हैं और इसमें फेल हो जाते हैं